नमस्कार दोस्तों गौतम ओलाइन इस्टडी यूटूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है तो आज आपके कुछ ऐसे नियम है जो व्यापम के दोरा गलत किया चाहरा है आपकी छात्रों के साथ वो नियम क्या है और आप सभी भी वीडियो को अगर देखते हैं तो इस वीडियो को जदा श्यदा सेयर कीजिएगा जिसे कि उन नियमों में परिवरतन किया चाहे इसके बारे में आपकी जो नियम बनाये गए हैं आपके व्यापम संस्था के दोरा वो क्या नियम है आपको में लाश्ट तक देखना है वीडियो को सब कुछ बताया चाहेगा अगर आपको जानकारी नहीं है तो इस वीडियो को देखने के बाद आप सभी को भी चुरूर लगेगा क्योंकि ये आपकी गलत किया जा रहा है आपके व्यापम संस्था के दोरा ठीक है चलिए स्टार्ट करते आज किस वीडियो को तो ज़्यादा श्यादा सेयर कीजिए अगर आपको इचानकारी सही लगे जो आज आपके साथ हम सेयर करने वाले हैं ये देखिए आप देख रहे हैं नियूस्पेपर की कटिंग जिसे में कि आपकी बताया गया है कि विरोजगार युवाओं से ठगी की जारे बरती सही बिविन प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए जेंसियां वसूलती हैं अलग-अलग फीस तो वक्त पर रिजल्ट आता नहीं और यदि परिक्षा निरफ्ट हो जाए तो फीस लोटाने का कोई नियम ही नहीं बनाया गया आपके ब्याप्रम के दोरा तो प्रदेश में हर साल होने वाली भरती और प्रतियोगी परिक्षाओं में दस लाग से भी जादा विरोजगारी हुआ आवेदन करते हैं और इन परिक्षाओं के लिए अलग-अलग एजेंसियां अपने हिसाप से फीस वसूलती हैं कारण साफ है कि प्रदेश में फीस वसूली का कोई निर्धायत मापतांडी नहीं है और कई मौकों पर तो हर समय पर रिचल्ट नहीं आता या फिर परिक्षाओं ही निरफ्त हो जाती है लेकिन परिक्षा निरफ्त होने की जो सूरत में फीस वापसी का कोई नियम नहीं है यदि कोई एजंसी फीस वापस भी करती है तो प्रक्रिया इतने लंबी होती है कि उम्मीदवार खुद को ठगा महसूस करते हैं। तो ऐसे में अब एजंसिया द्वारा फीस को रिगुलेट करने की जुरत महसूस हो रही है। इधर जानकर कह रहे हैं कि वरोजगार रिवाओं से प्रिदोगी परिक्षाओं के लिए फीस ही नहीं लेनी चाहिए। यूँआ करते हैं आवेदन। लेन विवाओं के लिए चिकिसा अधिकारियों के लिए वैक लॉग पद उपर वर्ति के लिए विग्यापन निकाला। फिर आपके फीस 500 रुपे टाए कि लेकिन परिक्षा ऑनलाइन उने पर फीस के अलावा 40 रुपे पोर्टल फीस भी लिए गई। कहा गया कि परिक्षा निरस्त होने की सूरत पर पोर्टल फीस वापस नहीं होगी। ठीक है इसमें अब आप देख सकते हैं कि जो सरकार की दोर्ट जो फैसले लिए गए हैं वो हम आपके सीधे सीधे उस पर बात करते हैं। तो सरकार ही ले सकती हैं फीस रिग्लएट करने का फैसला। जो है आपके इसमें आप देख सकते हैं कि यह नीदिगत फैसला है ऐसे मामले में सासन इस्तर पर विचार कर निया जाना चाहिए अभी A.F.R.C. इस मामले में कुछ नहीं कर सकता है यदि सासन जमेदारी देगा तो कारवाई की जा सकेगी यह कहना है आपके Admission and Fee Regulatory Committee जो आपके है कमलाकर शिंग के दोरा एक कहा गया है माग क्या की गए कि परिक्षाएं वजित कराने वाली जैंसियों दोरा वसुरी जा रहे फीस के मापदंड तै किये जाएं यह आपके माग की जा रहे है तो यह आपके ब्यापम के दोरा गलत किया जा रहा है छात्रों के साथ इतना बड़ा दोका किया जा रहा है क्योंकि हर बार आप देखते हैं कि फीस जो आपके होती है वो 500 ही रहती है और जितने बार आप फिल करेंगे 500 ही रहेगी जबकि अगर यहाँ पर हम देखेंगे तो टॉप एक्साम की बात करें आपकी UPSC एक्साम हो गया UPSC एक्साम आप देखेंगे कितनी कम फीस रहती है आपकी UPSC एक्साम की सबसे ज़्यादा अगर हम देखे तो आपके ब्यापम की फीस ही सबसे ज़्यादा आपके रहती है ठीक है ब्यापम की फीस अगर आप देखे तो ज़्यादा से ज़्यादा फीस ली जाती है ठीक है तो इस तरह से दोका जो किया जा रहे आपके ब्यापम के दोरा ठीक है तो अगर अगर चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब कर लिजेगा और वेल आइकन प्रेस कर लिजेगा जिससे की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे समय समय पर तो मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू